कोलकाता के rgkarmedicalcollege में महिला ट्रेनी डॉक्टर के साथ हुए दुष्कर्म मामले में आज संदीप घोष को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। दरअसल आज यानी कि शुक्रवार छह सितंबर को सुप्रीम कोर्ट ने उसकी वह याचिका खारिज कर दी, जिसके जरिए संदीप घोष ने हाई कोर्ट के आदेश को चुनौती दी थी। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा खारिज की गई याचिका में पूर्व प्रिंसिपल की ओर से कहा गया था कि कोलकाता हाई कोर्ट ने भ्रष्टाचार की जांच CBI को सौंपने से पहले उनका पक्ष नहीं सुना और साथ ही हाई कोर्ट ने हॉस्पिटल में हुई रेप की घटना को बेवजह भ्रष्टाचार से जोड़ने वाली टिप्पणी भी की। बता दें कि इस मामले में उच्च न्यायालय ने 23 अगस्त को कथित अनियमितताओं की जांच राज्य द्वारा गठित विशेष दल यानी कि SIT से लेकर CBI को सौंपने का आदेश दिया था। वहीं अब संदीप घोष की याचिका को खारिज करते हुए शीर्ष न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश dychandrchund, न्यायमूर्ति जेबी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा की पीठ ने कहा कि एक आरोपी के तौर पर संदीप घोष इस याचिका में पक्षकार बनने के पात्र नहीं है, अर्थात इस याचिका में घोष अपना पक्ष रखने के काबिल नहीं है। पीठ ने कहा कि एक आरोपी के रूप में आपके पास जनहित याचिका में हस्तक्षेप करने का कोई भी अधिकार नहीं है, जहां कलकत्ता उच्च न्यायालय जांच की निगरानी कर रहा है। संदीप घोष के ऊपर लगे आरोपों पर गौर करें तो संदीप घोष के खिलाफ rgkarmedicalcollege और अस्पताल के पूर्व उपाधीक्षक डॉक्टर अख्तर अली ने संस्थान में, में कई मामलों में वित्तीय अनियमितताओं की शिकायत दर्ज कराई थी। आरोप लगाया था कि संदीप घोष के कार्यकाल में शवों की तस्करी, बायोमेडिकल कचरे में भ्रष्टाचार, निर्माण निविदाओं में भाई भतीजावाद होते थे। संदीप घोष की मुश्किलें तो तब बढ़ी जब CBI के हाथों आरोपी के खिलाफ सबूत मिले। बता दें कि rgkarmedicalcollege और हॉस्पिटल से जुड़े मामलों में संदीप घोष की मुश्किलें एक दिन पहले यानी कि गुरुवार पाँच सितंबर को कोलकाता रेप और हत्याकांड की जांच कर रहे CBI को अहम दस्तावेज मिले। डॉक्यूमेंट के मुताबिक संदीप घोष ने पीड़िता की लाश मिलने के अगले दिन ही लोक निर्माण भवन यानी कि पीडब्ल्यूडी को मौके के पास के इलाके में मरम्मत करने के निर्देश दिए थे। तो ऐसी ही खबरों से जुड़ने के लिए व उन्हें जानने के लिए देखते रहिए Lilli News Of India.